ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam पहला कैंटो पंद्रहवा अध्याय और श्लोक संख्या फोर्टी सेवन। तो हम लोग सुन रहे थे किस प्रकार युधिष्ठिर महाराज का परित्याग कैसे वो अपने जीवन में अपने जीवन को विरक्त करते जा रहे हैं। हमने Bhagavad Gita में सुना कि किसको त्याग कहते हैं वास्तव में। जो त्याग टेम्परेरी है, किसी भौतिक दुख के कारण पैदा हुआ है, वो त्याग वास्तव में रजोगुण में हुआ त्याग है, तो वास्तविक त्याग नहीं है, क्योंकि आज त्याग है कल फिर से उसमें एक अटैचमेंट पैदा हो जाती है। लेकिन युधिष्ठिर महाराज को भगवान से पूरा प्रेम था, उन्होंने अपने पूरे जीवन में सारे कर्तव्यों को निभाया था, भक्ति करी थी, हर बुरे अच्छे मौके मौके पर कृष्ण पर डिपेंडेंट रहे थे। लाक्षागृह, भीम को जहर देना, उनको घर से उनको अपने घर से निकाल देना, उनका द्रुत क्रीड़ा में हराए जाना, उनकी पत्नी के वस्त्र उतार उतारने का प्रयास करना, इन सारे कार्यों में भी वो कृष्ण पर डिपेंडेंट रहे थे। तो उनका उनका जो वैराग्य था वो टेम्परेरी नहीं था, हाँ, वो क्षणिक नहीं था, अब वो सोचा समझा, हाँ, भक्तिमय था। तो हमने सुना किस प्रकार से एक पर्टिकुलर एज के बाद हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम हर प्रकार की जिम्मेदारी को त्याग कर केवल कृष्ण के भक्ति में लग सकें। तो उसके उसी को हम आगे चलाते हैं श्लोक संख्या 47 में। तध्यान उन्निक्तया भक्तया विशुद्ध धिषणा परे तस्मिन् नारायणापदे एकांत मतये गतिम अवापु दुवापामते असिद्धि विषय आत्मभि विधूत कल्मषास्थानं विरजेन आत्मना एव ही। इस प्रकार भक्ति भाव से निरंतर स्मरण करने से उत्पन्न भक्तिमयी शुद्ध चेतना के द्वारा उन्होंने आदि नारायण भगवान कृष्ण द्वारा अधिशासित वैकुंठ लोक प्राप्त किया। तो हमने सुना किस प्रकार से युधिष्ठिर महाराज और उसके बाद में बाकी पा, बाकी पांडव जो चार पांडव थे उन सबने उनका पद, उनके पदों का अनुसरण करते हुए हाँ, क्या किया, शुद्ध चेतना से वैकुंठ लोक प्राप्त किया। तो वैकुंठ लोक क्या है हमें समझना पड़ेगा। हाँ, भगवान बताते हैं Bhagavad Gita में कि ना तद भाष्यते सूर्यो, कि वो एक ऐसी जगत है जहाँ सूर्य की रोशनी की जरूरत नहीं पड़ती। हम सुनते हैं हमारे सौर मंडल में, इसलिए उसका नाम भी सौर मंडल है। हाँ, वो सूर्य के इर्द गिर्द सारे ग्रह घूमते हैं, हुँ? लेकिन इस सौर मंडल के बियॉन्ड भी और सौर मंडल भी हैं, और उनके बियॉन्ड एक ऐसी जगह है जहाँ सूर्य की रोशनी पहुँचती नहीं है, वहाँ सूर्य है ही नहीं वास्तव में, हुँ? और ये सारे भौतिक ब्रह्मांडों के बाद एक जगह आती है जिसको हम वैकुंठ कहते हैं।
और वास्तव में वो जगह इतनी बड़ी है कि ये जगह उसके सामने बहुत छोटी सी है। सोचिए संसार कितना बड़ा है, हम इस संसार को देख ही नहीं पाए आज तक। हुँ? ऐसे कहते हैं कि अनेक अनेक ब्रह्मांड है और ये ब्रह्मांड एक राई के दाने के बराबर अनंत शेष के फनों के ऊपर बैठे रहते हैं, राई के दाने के बराबर। हाँ, और सोचिए कितने विशाल होंगे अनंत और कितने विशाल होंगे अनंत के अनंत जिनके अंश हैं। तो ये सारे अपने अंशों के साथ भगवान अपने वैकुंठ में रहते हैं। वैकुंठ एक ऐसी जगह है जहाँ पर चार प्रकार के दुख नहीं है। वो क्या है? जन्म, मृत्यु, बीमारी और बुढ़ापा। ये चार तरह के दुख इस संसार में मिलते हैं। और इसके अलावा आदि भौतिक, आदि दैविक, आध्यात्मिक कलेश इस संसार में मिलते हैं। तो उस संसार में इसलिए उसको वैकुंठ कहा जाता है, जहाँ पर कोई कुंठा नहीं है। और वह यद गत्वा न निवर्तन्ते, उस जगह में जाकर कोई व्यक्ति वापस नहीं आता है फिर से। कौन आएगा ऐसी जगह में फिर से, जहाँ मृत्यु है, बुढ़ापा है, बीमारियाँ हैं। तो इस प्रकार से उस वैकुंठ लोक को पांडवों ने प्राप्त किया। तो अक्सर हम स्वर्ग की बात करते हैं, लेकिन वास्तव में स्वर्ग इसी भौतिक जगत का एक पार्ट है, बल्कि सबसे निकटतम है, ज़्यादा दूर नहीं है। पितृलोक और पितृलोक के वहीं पर समझ लीजिए स्वर्गलोक, हाँ, और उसके ऊपर बहुत सारे और लोग हैं, तप है, जन है, महर, सत्यलोक इत्यादि। तो ये लोग और भी ज़्यादा उन्नत हैं स्वर्ग से भी। लेकिन हमारे जनरली हमारे डिस्कशंस स्वर्ग के बारे में ही हैं, क्योंकि हम कर्म कांड करना चाहते हैं। हम बड़े माहिर में कर्म कांड में। कर्म कांड मतलब अपने आनंद के लिए कुछ पूजा पाठ करना, हम्म, उसको कहते हैं। तो वो कर्म कांड के फल अक्सर यही होते हैं कि तुम्हें अच्छी पत्नी मिले, अच्छा धन मिले, स्वर्ग का वास मिले। जहाँ पर कहते हैं कि बहुत सुंदर जगह है, बहुत अच्छा है, शरीर थोड़े बलिष्ठ है, आयु थोड़ी लंबी है, लेकिन फिर भी आयु है, मृत्यु है, जन्म है, मृत्यु है। तो इस प्रकार यहाँ पे बताते हैं कि उन सबने वास्तव में वैकुंठ प्राप्त कर लिया पांडवों ने। यह वैकुंठ लोक केवल उन्हें प्राप्त होता है, किसे? जो अविचल भाव से परमेश्वर का ध्यान करते हैं। ये इतना फ्रीली अवेलेबल नहीं है, ये कर्म कांड से नहीं मिल सकता। यहाँ पे कोई भी बनावटी व्यक्ति नहीं जा सकता, यहाँ पे रिश्वतखोरी से नहीं जाया जा सकता, यहाँ पे किसी देवता को पटा के नहीं जाया जा सकता, क्योंकि देवता भी इसी लोक में जाने के लिए तत्पर रहते हैं। इसलिए कोई भी देवता व्यक्ति वास्तव में वैकुंठ वास नहीं प्रदान कर सकता। इसलिए देवताओं की वर्शिप पे Bhagavad Gita में भगवान कहते हैं कि ये अधिक समझदारी का काम नहीं है, क्योंकि जो भी आपको वो दे सकते हैं इसी संसार की चीज़ दे सकते हैं। और इस संसार की चीज़ में प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि तुम ही मर जाओगे या तो चीज़ चली जाएगी तुमसे, क्योंकि यहाँ पर हर वस्तु की भी एक लाइफ है, हर वस्तु की यहाँ पर लाइफ है, चाहे वो लोहे की वस्तु क्यों ना हो, है ना। हम सुनते हैं कि दिल्ली का ये जो हमारा पुराना पुल है, वो एज पर लीगली हमने सुना है कि वो आप उसका अपनी लाइफ ही समाप्त हो चुकी है। और कितने पुल सरकार गिराती है कई बार और नए पुल बनाती है।
लोहे की भी चीज़ की एक लाइफ है, बाकी चीज़ की अगर अगर उसकी लाइफ नहीं भी है, मान लो बहुत लंबी लाइफ है, हज़ार साल, आपकी हमारी लाइफ बहुत छोटी है। इसलिए यहाँ बताते हैं कि वास्तव में वैकुंठ लोक उन्हीं को प्राप्त होता है जो अविचल भाव से परमेश्वर का ध्यान करते हैं। परम ईश्वर, ईश्वर तो बहुत हो सकते हैं, कई सारे देवताओं को भी हम ईश्वर कह देते हैं कई बार, लेकिन परम ईश्वर, हाँ, जो कि कंट्रोलर हैं सब चीज़ के, हम्म? सर्व कारण कारणम सर्वलोके महेश्वरम, जो सब महा ईश्वर है, हाँ, वो परमेश्वर का, भगवान का जो ध्यान करता है अविचल भाव से, उसी को प्राप्त होता है। हाँ, यानी कि निरंतर करता रहता है, यानी कि ऊंच में नीच में, सुख में दुख में, मान में अपमान में, हमेशा भगवान का ध्यान उनके लिए कर्म करता है, उनके लिए कर्म करता है, उसको प्राप्त होता है। भगवान श्री कृष्ण का धाम गोलोक वृंदावन कहलाता है। हम्म? और वास्तव में उस वैकुंठ के अंदर बहुत सारे और लोक हैं, कई सारे वैकुंठ लोक हैं उसके अंदर, और उसके अंदर सुप्रीम लोक जो है, वैकुंठ के अंदर भी सुप्रीम लोक हम जानते हैं किसके नाम से, वृंदावन के नाम से, गोलोक के नाम से। तो इसके बारे में बहुत विस्तृत ज्ञान है, हम अक्सर अपने लेक्चर में बताते हैं कि कैसे भगवान के अलग-अलग मूड हैं, और कृष्ण जो हैं अलग-अलग मूड में रहते हैं। हम्म? कभी वो नरसिंह भगवान के मूड में होते हैं, उग्र मूड में आ जाते हैं। हम्म? कई बार वो वराह रूप में होते हैं, कई बार ऐसे अनेक अनेक उनके अवतार हैं। तो उन हर अवतारों का एक अलग लोक है, और उनके जैसे कि राम है, राम भी भगवान कृष्ण का एक अंश है, तो राम के जो उपासक हैं वो भी वैकुंठ में जाते हैं, लेकिन वो राम जी के वैकुंठ लोक में जाते हैं, अयोध्या में जाते हैं। तो इस प्रकार से अलग-अलग वैकुंठ, वैकुंठ के अंदर भी अलग-अलग लोक हैं। इन सारे लोकों में जन्म मृत्यु व्याधि कुछ नहीं है, लेकिन इनमें भी सबसे सुप्रीम हम बोलते हैं गोलोक धाम, क्योंकि वहां पर कृष्ण अपने स्वाभाविक रूप में होते हैं, नेचुरल रूप में होते हैं, अपने ओरिजिनल रूप में होते हैं, जिसमें वो लीलाएं करते हैं, जिसमें वो बांसुरी बजाते हैं, जिसमें वो भक्तों के साथ निरंतर रहते हैं, और जिसमें अपने रूप से सबको मोहित करते हैं। हम्म, तो इस प्रकार से वो भगवान का लोक जो है वह उन व्यक्तियों को प्राप्त नहीं होता जो भौतिक जीव, जीवन की भौतिक अवधारणा में लीन रहते हैं, जो जीवन की भौतिक इच्छाओं में रहते हैं उनको ही प्राप्त नहीं। उनको क्या प्राप्त होता है? उनको फिर से इसी जगह पे आना पड़ता है बार बार। हम्म, ये मनुष्य जीवन एक जंक्शन की तरह है। आप जंक्शन जानते हैं क्या होता है? रेलवे लाइन जंक्शन। हाँ, जंक्शन एक ऐसी जगह है जहां से मल्टीपल लाइनें निकलती हैं। हाँ, कुछ लाइनें आ रही हैं और कई सारी लाइनें निकल रही हैं। कई बार ट्रेन वहां से यू टर्न मार देती है। हमने ऐसे भी देखा है कि एक ट्रेन का डब्बा आधे डब्बे आगे चले गए, कुछ डब्बे वहीं रह गए, कुछ डब्बे पीछे को चले गए। जंक्शन में ऐसा भी होता है, कितने जंक्शन ऐसे भी हैं। हम्म?
तो ये मनुष्य जीवन एक जंक्शन की तरह है। कहने का मतलब है कि जंक्शन से पहले ट्रेन आगे बढ़ती है, आगे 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 बढ़ती चले, लेकिन जंक्शन आने के बाद पता नहीं वो आगे जाएगी, राइट जाएगी, उल्टे आ जाएगी, पीछे को जाएगी, कहीं भी जा सकती है। तो मनुष्य शरीर के बाद आप आगे भी जा सकते हैं, आप पीछे भी जा सकते हैं, नीचे भी गिर सकते हैं, इसी शरीर में भी रह सकते हैं। लेकिन इसके पहले जानवर के शरीर में आप आगे ही आगे बढ़ते हैं, आगे ही आगे बढ़ते हैं, और मनुष्य शरीर के बाद कहीं भी जा सकते हैं। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इसलिए बोलते हैं कि जो भौतिक अवधारणा में रहते हैं उनको ये लोग प्राप्त नहीं होता, वो तो बार बार जंक्शन में आगे पीछे इधर उधर लगे रहते हैं। लेकिन समस्त भौतिक कलमश से पूर्ण रूप से शुद्ध होने के कारण पांडव जो है इसी शरीर में उस धाम को प्राप्त किया। ये बड़ा अद्भुत एक अचीवमेंट था इनके लिए। पांडवों को पांडवों को इतना प्रेम दिया भगवान ने और उनको सशरीर ही एक्सेप्ट कर लिया, जबकि शरीर का त्याग करना पड़ता है। हुँ? क्यों इतना बड़ा उनको ओहदा मिला? वो उनके जीवन चरित्र से हमें दिखता है। उनके उन, उनके चरित्र से हम देख सकते हैं कि एक, एक एग्जॉल्टेड डिवोटी किसको कहते हैं। हमारे जीवन में कई बार कष्ट आते हैं, हम देखते हैं हमारी क्लासेस में कई लोग जुड़ते हैं, कई बार जीवन घर में अचानक से कोई बीमार पड़ गया, कुछ हो गया, ऊंच नीच हो गई, तो तुरंत छोड़ देते हैं, क्या फ़ायदा है सबको करने का, ये हो गया, ऐसा हो गया। तो इसलिए हम लोग अभी भी भौतिक अवधारणा में हैं। हम भौतिक फ़ायदे नुकसान के अनुसार अपनी भक्ति को बढ़ाते हैं, कम करते हैं। देखिए पांडवों ने कभी ऐसा नहीं किया। बचपन से लेके बड़े होने तक उन्होंने केवल और केवल दुख देखा। बचपन में ही आप जानते हैं उनके पिता की मृत्यु हो गई। हाँ, जब जब कुंती, माधवी और पांडु जब जंगल में गए थे तपस्या करने, वहीं पर उनके पुत्र हुए। उन्हें तो श्राप मिला हुआ था वास्तव में कि वो पुत्र पैदा ही नहीं कर सकते, नहीं तो मर जाएंगे। तो कुंती महारानी ने किस तरह देवताओं का आह्वान करके पुत्र किया। हाँ, तीन उनके हुए, दो माधवी के हुए, और बाद में किसी कारण से पांडु अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाए और मृत्यु को प्राप्त हो गए। बचपन में ही, बच्चे जब छोटे ही थे तभी से वो अनाथ हो गए एक प्रकार से। और उसके बाद में कंटिन्यूसली दुर्योधन के ईर्ष्या उन्हें झेलनी पड़ी। भीम को विष पिला दिया गया, लाक्षा गृह में उनको जलवाने का प्लान कर दिया गया, और न जाने कितने षड्यंत्र षड्यंत्र षड्यंत्र, दुख दुख और केवल दुख। लेकिन हम देखते हैं कि कहीं भी वो विचलित नहीं हुए एक बार भी, हमेशा भगवान कृष्ण पर डिपेंडेंट ही रहे। उन्होंने ये कहा नहीं कि भगवान आप हमारे साथ हैं तो इतने दुख क्यों है मेरे जीवन में, क्योंकि उनको मालूम था कि भगवान गीता में कहते हैं दुखालयम अशाश्वतम, कि संसार में सुख की अपेक्षा करना मूर्खता है, क्योंकि ये बनाया ही नहीं गया। इसलिए हम लोग मूर्खतावश यहाँ पर सुख की खोज करते रहते हैं। वास्तव में ये जगह इसलिए बनाई है ताकि हम लोग अपने आप को अपनी तपस्या कर सकें, शुद्ध कर सकें अपने आप को और भगवान के गोलोक धाम में जा सकें। तो इसलिए बताया कि ये लोक ऐसे लोगों को नहीं मिलता।
गोलोक वृंदावन जो भौतिक धारणा बनाए रखते हैं। इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं श्रीमद् भागवत के इन सत्रों से अपनी चेतना को उठाने का, कि हम समझ पाएँ कि हम लोग भगवान के अंश हैं और उनका, उनकी सेवा करना ही हमारा कर्तव्य है। इस संसार में हमें उतने समय तक रहना है जब तक हम अपनी भक्ति की प्रैक्टिस करते हैं, हम्म? और अल्टीमेटली हमें गोलोक बैक टू गॉड वापस जाना है, हम्म? तो सारे पांडवों को क्या हुआ उनके साथ? वो भगवान के धाम में चले गए, बता रहे हैं, हम्म? उसके बाद विदुरा अपि परित्यज्य प्रभासे देहम आत्मना कृष्णावेशेन तच्चित्तः पितृभिः स्वक्षयं ययौ। तीर्थ, तीर्थाटन के लिए गए हुए विदुर ने, अब विदुर का आपको पता ही है कि विदुर थोड़े समय के लिए आए थे, धृतराष्ट्र को ज्ञान दिया, धृतराष्ट्र के साथ चले गए हिमालय की तरफ और वहां पर धृतराष्ट्र ने तपस्या करी और उनको मुक्ति प्राप्त हुई, गांधारी साथ में चली गई और विदुर आगे तीर्थ यात्राओं को चले गए। अब इस तीर्थ यात्रा को करते करते प्रभास जगह पर उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। क्योंकि वे भगवान कृष्ण के विचार में मग्न रहते थे, इसलिए उन्होंने स्वागत, उनका स्वागत पितृलोक के निवासियों ने किया। अब कोई कहेगा कि अभी तो आप बता रहे थे कि पितृलोक स्वर्ग के आसपास है और ये भगवान के अनन्य भक्त हैं, हाँ ऐसा बताया जा रहा है, तो ये पितृलोक क्यों चलेगा भाई? भगवान कहते हैं यान्ति पितृ, यान्ति क्या है? यान्ति देवावता देवान, पितरन यान्ति पितृवता, कि जो पितरों की पूजा करता है अत्याधिक वो पितृलोक में चला जाता है, भगवान के धाम में नहीं जाता है। तो ये जो है विदुर पितृलोक क्यों चले गए? तो भगवान के ध्यान थी। क्यों? क्योंकि इनकी सेवा वहां पे लगी थी, क्योंकि ये यमराज थे, धर्मराज थे, ये अपनी उसी स्थिति पर, उसी पद पर लौट गए। हम्म? आपको याद है कि किस प्रकार से आ, आ, यमराज को श्राप मिल गया था और उस श्राप के कारण मंडूप ऋषि, मंडूप ऋषि ने उन्हें श्राप दिया था, याद है आपको, कि जब उन्होंने गलती से ऋषि को दंडित करने के लिए खड़ा कर दिया था, जबकि ऋषि बिल्कुल भी दोषी नहीं थे, वास्तव में चोरी किसी और ने करी, पकड़ा किसी और को, वो भी साथ में लपेटे गए। हाँ, उन्होंने कहा ये तो बड़ा गलत है। हाँ, उन्होंने बताया कि नहीं, तुमने वास्तव में बचपन में एक अपराध किया था। तो मंडूप ऋषि ने कहा कि बचपन के में किए गए अपराध की सजा तुम मुझे अब दोगे? हम्म, गलत है, मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम निम्न कोनी में पृथ्वी में चले जाओ। वास्तव में भगवान की लीला थी, भगवान तो आ ही रहे थे कृष्ण बन के, इसलिए यमराज को भी साथ में लीला करने के लिए बुलाया और उन्होंने विदुर का किरदार निभाया। और इस प्रकार से विदुर अब वापस अपनी स्थिति में शरीर को त्याग कर उसी स्थिति में चले गए। तो वो पितृलोक में किसी बंधन के कारण नहीं थे, वो पितृलोक में भगवान की सेवा कर रहे थे, क्योंकि यमराज पे बड़ी स्पेशल सेवा है मनुष्य योनि के लोगों द्वारा किए गए पापों का डिसीजन लेना, उनको अलग-अलग योनियों में डालना, उनको दंडित करना। हम्म? तो इस कार्य के लिए वो फिर से वापस चले गए। द्रौपदी ने, द्रौपदी च तदाज्ञाय पतिनाम अनपेक्षताम वासुदेव भगवती लोकांत मतीरापतम। द्रौपदी ने भी देखा कि उनके पतिगण उनकी परवाह किए बिना घर छोड़ रहे हैं। वे वासुदेव कृष्ण को भली भांति जानती थी। हम्म, अतएव वे तथा सुभद्रा दोनों भगवान कृष्ण के ध्यान में लीन हो गई और अपने अपने पतियों की सी गति प्राप्त करी, यानी कि उन्होंने भी भगवान का धाम प्राप्त किया। वास्तव में ये कोई साधारण स्त्री नहीं थी, आप जानते हैं। सुभद्रा तो स्वयं भगवान की योग माया कहलाती हैं और द्रौपदी तो भगवान की बहुत प्रिय थी, सखी थी। हाँ कैसे उनके साथ लीलाएँ हुई थी, तो इन्होंने भी वही गति प्राप्त करी। हाँ तो यहाँ पे बड़ी महत्वपूर्ण शिक्षा दी जा रही है कि पति ने परवाह नहीं किया। कई बार पत्नियां कहती हैं मेरे पति मुझसे पूछते नहीं है प्रभु जी, हाँ मेरे को प्यार नहीं करते हैं, मेरे को मेरे को ये सुनाते रहते हैं, मेरे को वो सुनाते रहते हैं। हाँ तो हम कहते हैं आप क्या करें, पति खुश करने वाला यज्ञ कर लो, हाँ दूसरा पति प्राप्त करने का यज्ञ कर लो, क्या होगा उससे? हाँ ना, हर पति में कोई ना कोई कमी तो निकल ही जाएगी, हर जन्म में पति मिलते रहेंगे। हम्म, तो कब तक ये पतियों का चक्कर चल रहा है? क्यों ना एक लक्ष्मी पति को ही अपना पति मान लिया जाए। हम्म, तो अल्टीमेटली ये ये ज्ञान यहाँ पे मिल रहा है श्लोक से कि उन्होंने देखा हमारे पतियों ने हमसे पूछा ही नहीं। प्रभुपाद बहुत अच्छा परपट लिखते हैं इसमें, थोड़ा सा हम समय लगेंगे क्योंकि खत्म होने वाला है बस। तो यहाँ पे प्रभुपाद बताते हैं कि माना आप एक हवाई जहाज उड़ रहा है और साथ में दूसरा हवाई जहाज उड़ रहा है। अब एक हवाई जहाज अगर गिरने लगे तो दूसरा हवाई जहाज उसको बचा नहीं सकता है हवाई, क्योंकि वो खुद ही किस तरह तैर रहा है हवा में। इसलिए प्रभुपाद बताते हैं कि हर व्यक्ति को अंत में देखो, प्रभुपाद बताते हैं यहाँ पर कि गुरु जो है, गुरु हमें एक, एक, एक ऐसा माहौल देते हैं जिसमें हम भक्ति कर सकें, हमें ज्ञान देते हैं, हमें बहुत कुछ देते हैं, लेकिन अल्टीमेटली हर व्यक्ति को अपना भार खुद उठाना पड़ता है। भक्ति का प्रोसेस उसे खुद ही करना पड़ता है। जब जीवन का अंत आता होता है तो कोई संबंधी हमारी मदद मदद नहीं कर सकता है वास्तव में। हुँ? उस वक्त हमारा चिंतन हमारे हाथ में रहता है। हाँ, हमारे भक्त मदद करते हैं मरते समय, हमारे नाम सामने हरिनाम संकीर्तन निकालते हैं, हमारी चेतना दिव्य रखते हैं, लेकिन फिर भी अगर हमारा मरते हुए यही ध्यान रहे हाय इसका क्या होगा, हाय उसका क्या होगा, तो इसका मतलब ये डोर हमारे खुद के हाथ में रहती है। हुँ? इसलिए हमें खुद को बड़ा स्ट्रांग बनाना पड़ेगा, द्रौपदी की तरह। द्रौपदी ने देखा नोबडी is anyway caring, सब लोग अपना अपना धाम जाने में लगे हैं, क्योंकि वास्तव में ये सफ़र सबको अकेले ही करना है। ध्यान रखिए, कोई कितना भी अच्छा पत्नी और पति का रिश्ता रहा हो, पूरे जीवन में कहते हैं कि ये दोनों का जोड़ा बड़ा अच्छा जोड़ा था जी, कभी लेकिन फिर भी उसके बावजूद एक को जाना पड़ जाएगा। हाँ, माना दोनों एक साथ भी गए, फिर भी ऐसा नहीं है दोनों आत्माएं एक साथ में हाथ पे हाथ डाले घूमेंगी। हाँ, शरीर को त्यागने के बाद तो आपको हवा भी नहीं रहेगी कि कौन आपको कहाँ पे ले गया। हम्म, बिल्कुल खबर नहीं रहेगी इस बात की। इसलिए ये सफ़र यहीं तक का है, इसलिए हमें उस अंतिम सफ़र के बारे में सोचना पड़ेगा। तो गांधी या द्रौपदी ने सोचा कि ठीक है, सब अपने अपने रास्ते पे जा रहे हैं, मुझे भी चलना पड़ेगा। और वास्तव में हमने पहले भी सुना था कि यानी द्रौपदी ने तो इस जीवन में देख लिया था कि छः छः सबसे बलशाली पति होने के बाद भी रक्षा किसने करी, अल्टीमेटली कृष्ण ने करी। तो इस प्रकार से उन्होंने भी सुभद्रा महारानी ने भी भगवान का ध्यान किया और शरीर का त्याग किया और फिर से वो भगवान के धाम में पहुंच गई। हम्म? उसके बाद आखिरी श्लोक आता है, यह श्रद्धया एतत् भगवत प्रियाणाम पांडव सुतानाम सुतानामिति संप्रयाणम शृणोत्यलम शृणोत अलम स्वस्त्ययन पवित्रम लब्ध्वा हरो भक्तिम उपैति सिद्धिम। पांडुपुत्रों द्वारा जीवन के परम लक्ष्य भगवत धाम के लिए प्रस्थान का यह विषय अत्यंत शुभ है, परम पवित्र है। जो भी इस कथा को भक्ति भावना भाव से सुनता है, हाँ, उसको तीन लाख सोने की अशर्फियां मिलती हैं। अपने बेडरूम को खोदेंगे तो उसके नीचे, पलंग के नीचे दो फुट नीचे आपको तीन लाख सोने की अशर्फियां मिलेंगी। आज ही जाइए और खुद ही, ऐसा इसमें नहीं लिखा है। जनरली हम जो ग्रंथ पढ़ते हैं, ग्रंथ तो क्या बोले उनको, जो भी हम किताबें पढ़ते हैं उन किताबों में लगता है जो इसको पढ़ेगा उसको ये मिलेगा, उसको ये, लेकिन ये Srimad Bhagavatam है, इसको कहते हैं ये, ये पका हुआ फल है। हुँ? इसमें बिल्कुल सोने की अशर्फियों की बात नहीं है। इसमें बोला गया है कि जो भी इस कथा को भक्ति भावपूर्वक से सुनता है वह जीवन की परम सिद्धि भगवत भक्ति को निश्चय ही प्राप्त करता है। हुँ? तो यदि आपने इस प्रसंग को ध्यान से सुना होगा तो ज़रूरी आपको भगवत भक्ति मिलेगी, ये गारंटी बता रहे हैं यहाँ पर। कब मिलेगी ये नहीं बताया है, अब मिलेगी या पचास साल बाद मिलेगी ज़रूर, लेकिन आपको भी थोड़ा सा प्रयास करना पड़ेगा, इसी तरह से श्रवण ध्यान से करना पड़ेगा तो भगवत भक्ति अवश्य मिलेगी। भागवतम पढ़ने का पर्पज ही यही है और उसका फल भी यही है, जिसको हम फल श्रुति कहते हैं। श्रुति फल क्या है? हमें भगवत भक्ति मिलेगी, जो कि असली उपलब्धि है हमारे मनुष्य जीवन की। हरे कृष्णा। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।